ट्विटर के कॉपी ऐप कू के बारे में सुना है? अगर नहीं तो मैं आपको बता दूं कि इंडियन गवर्नमेंट ने ट्विटर की जगह पर कू नाम के ऐप को एंडोर्स किया है। इंडियन गवर्नमेंट और ट्विटर के बीच में चल रहे कुछ क्लैशेस की वजह से इस कू नाम के ऐप को यूज़ करने की बात चल रही है, वो भी ट्विटर की जगह पे। तो हुआ ये था कि ट्विटर ने कुछ अकाउंट्स को ब्लॉक करने से मना कर दिया था जो बहुत ही इन्फ्लेमेटरी हैशटैग्स और ट्वीट्स कर रहे थे। तो ये तो हो गया ऐप के बारे में, लेकिन जो फार्मर्स प्रोटेस्ट इंडिया में चल रहे हैं इसने आग में घी डालने का काम कर दिया। कैसे? जैसे कि हम जानते हैं कि फार्मर्स प्रोटेस्ट ने दुनिया भर में काफ़ी इंटरनेशनल अटेंशन ग्रैब किया है, जिसके बाद कई सारे इंटरनेशनल स्टार्स और एक्टिविस्ट जैसे कि ग्रेटा थनबर्ग, रिहाना और मीना हैरिस जैसे लोग प्रोटेस्ट को लेकर अपने ओपिनियंस देने में पीछे नहीं रहे, जिसकी वजह से काफ़ी सारी कंट्रोवर्सीज रेज हुई है। लेकिन क्या ये कम था कि 18 साल की ग्रेटा थनबर्ग ने एक ट्वीट ऐसा कर दिया जिसने एक और कंट्रोवर्सी पैदा कर दी, वो भी इन सभी चल रहे प्रॉब्लम्स के बीच में। और हाल ही में Disha Ravi को दिल्ली पुलिस ने अरेस्ट किया है। तो सोचने वाली बात है कि आखिर ऐसे क्या ट्वीट्स थे जो ग्रेटा थनबर्ग ने डाले थे और Disha Ravi को अरेस्ट क्यों किया गया, वो इन सबसे आखिर लिंक्ड कैसे है और इस केस को Toolkit Case क्यों कहा जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम इन सभी बातों को डिस्कस करेंगे और इसके साथ ही आगे बढ़ने से पहले हमारा ये जान लेना ज़रूरी है कि ग्रेटा थनबर्ग आखिर है कौन। ग्रेटा थनबर्ग 18 साल की एक स्वीडिश एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट है जो जनरली वर्ल्ड लीडर्स को चैलेंज करती है कि क्लाइमेट को बचाने के लिए वो स्ट्रिक्ट एक्शन लेते रहे। तो अब Greta Thunberg toolkit case पे बढ़ने से पहले हमारा ये जान लेना जरूरी है कि आखिर Toolkit है क्या। Toolkit असल में एक डॉक्यूमेंट थी जो ग्रेटा थनबर्ग ने ट्वीट की थी, जिसमें फार्मर्स प्रोटेस्ट से जुड़ी सभी बातें लिखी थी ताकि जिन लोगों को फार्मर्स प्रोटेस्ट का आइडिया ना हो वो इस Toolkit को पढ़कर पूरा सिचुएशन समझ सके और अपने एनालिसिस के हिसाब से इंडिया के फार्मर्स को सपोर्ट कर सके। अब इंडिया में चल रहे फार्मर्स प्रोटेस्ट की चर्चा तो दुनिया के हर कोने में हो ही रही है, बट इसी बीच आप में से कई लोगों को ये पता ही होगा कि पुलिस और प्रोटेस्टिंग फार्मर्स के बीच चल रहे ऑनगोइंग क्लैश के कारण दिल्ली के कई हिस्सों में इंटरनेट सर्विसेज को कट कर दिया गया था। तो इसी खबर के बारे में सीएनएन ने अपने एक आर्टिकल में लिखा, जिसे शेयर करते हुए थनबर्ग ने ट्वीट किया, we stand in solidarity with the hashtag farmers protest in India. इसी के कंटिन्यूएंस में थनबर्ग ने एक और ट्वीट किया था जिसे बाद में डिलीट कर दिया गया। अब आप सोच रहे होंगे कि इस डिलीटेड ट्वीट में आखिर था क्या, तो मैं बता दूं कि इस डिलीटेड ट्वीट में ये लिखा था कि here's a toolkit if you want to help. और इसी ट्वीट में थनबर्ग ने एक डॉक्यूमेंट भी शेयर किया था जिसका टाइटल था global farmer strike first wave.
इस ट्वीट में दो अकाउंट्स भी मेंशन थे, पहला at the rate F F F India और दूसरा at the rate X rebellion in. तो इस ट्वीट को डिलीट कर दिया गया क्योंकि अपलोडेड डॉक्यूमेंट जो शेयर की गई वो पुरानी थी। फिर थनबर्ग ने एक और नई अपडेटेड Toolkit ट्वीट कर दी। इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर ने भी बताया था जो Toolkit थनबर्ग ने ट्वीट की थी उसमें पांच लिंक थे, जिसका टाइटल था मोर इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट लिंक्स। ये लिंक्स कुछ वेबसाइट से लिंक्ड थी जिन पे क्लिक करने पर ये आपको कुछ वेबसाइट्स पर भेज देता है। अब जैसे कि मैंने कहा था कि ग्रेटा थनबर्ग के Toolkit में दो अकाउंट्स मेंशन थे, जिसमें से पहला था एफ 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 इंडिया यानी फ्राइडेज फॉर फ्यूचर इंडिया, जो स्कूल स्टूडेंट्स का एक मूवमेंट है जिसमें फ्राइडेज की क्लासेस को बंक करके अलग-अलग धरने या डिमांड पे ये स्टूडेंट्स बैठते हैं वर्ल्ड लीडर्स को एनकरेज करने के लिए कि वो क्लाइमेट बचाने के लिए कुछ एक्शन ले। वहीं दूसरा अकाउंट था एक्सटिंक्शन रिबेलियन इंडिया का एक्स रिबेलियन इंड। ये भी 1145 ग्रुप्स का एक एनवायरमेंटल मूवमेंट है जो गवर्नमेंट को एक्शन लेने के लिए एनकरेज करता है क्लाइमेट चेंज के ऊपर।
तो ग्रेटा थनबर्ग का अर्जेंट एक्शन से मतलब है कि इंडियन फार्मर्स को सपोर्ट करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा हैशटैग्स का यूज़ करना, जैसे कि hashtag farmers protest, hashtag stand with farmers और ऑनलाइन पिटिशंस को साइन करना इसी चीज़ से रिलेटेड वगैरह वगैरह। तो वही प्रायर एक्शन से ग्रेटा थनबर्ग का मतलब है कि digital strike hashtag ask India why को डालते हुए at the rate P M O office यानी कि प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस को टैग करना। तो इसी से याद आया एक और इंसिडेंट का, एमनेस्टी इंटरनेशनल इंडिया के बारे में तो आपने सुना ही होगा। तो इंडियन गवर्नमेंट ने एमनेस्टी इंटरनेशनल के सारे इंडियन बैंक अकाउंट्स को क्लोज कर दिया था, जिसके बाद एमनेस्टी इंटरनेशनल ने इंडिया के इस मूव को विच हंट कहा था। तो अब हम जानते हैं कि आखिर ऐसा हुआ क्यों।
एमनेस्टी इंटरनेशनल एक बहुत बड़ी ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है। इस ऑर्गेनाइजेशन पर रोक लगाने का रीजन ये था कि इस पर एलिगेशंस लगाए गए कि ये foreign exchange management act FEMA और the foreign contribution regulation act FCRA को वायलेट कर रहा है। और इस इल्जाम के खिलाफ एमनेस्टी इंटरनेशनल इंडिया के डायरेक्टर अविनाश कुमार ने कहा कि ये झूठे एलिगेशंस इसलिए लगाए जा रहे हैं क्योंकि इनकी ऑर्गेनाइजेशन दिल्ली राइट्स और कश्मीर में हो रहे ह्यूमन राइट्स वायलेशंस की ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी की मांग कर रहा। तो अब वापस आते हैं ग्रेटा थनबर्ग के ट्वीट्स पे। तो अब इन सभी ट्वीट्स का रिजल्ट ये हुआ कि Delhi police cyber crime cell ने इस Toolkit के क्रिएटर्स के खिलाफ एफआईआर फाइल की, क्योंकि इसे आईपीसी के सेक्शन 121 के खिलाफ माना गया, जो बात करता है गवर्नमेंट के खिलाफ वॉर वेज करने के पनिशमेंट के बारे में।
तो ये ट्वीट कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के खिलाफ सोशल, इकोनॉमिक और कल्चरल वॉर वेज करने लायक सिचुएशन पैदा कर ही रही थी। तो इस पूरे मैटर पे इंक्वायरी के बाद पता चला कि इस Toolkit को बनाने वाली ऑर्गेनाइजेशन थी पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन, जिसे प्रो खालिस्तानी ऑर्गेनाइजेशन माना जाता है। अब एक और बड़ा सवाल ये भी है कि क्या ये पहली बार हुआ है कि ऐसा कोई Toolkit बनाया गया हो? नहीं, इससे पहले भी कई बड़े प्रोटेस्ट में, जैसे 2019 का हांगकांग प्रोटेस्ट, इंडिया का एंटी सीएए प्रोटेस्ट के दौरान भी ऐसे Toolkits बनाए जा चुके हैं। हाल ही में निकिता जैकब और शांतनु मुलुक के खिलाफ भी वारंट इशू किया गया Disha Ravi के अलावा, क्योंकि पुलिस के हिसाब से ये Toolkit क्रिएशन में इन्वॉल्व थे।
अब नेक्स्ट सवाल कि आखिर Disha Ravi कौन है और इस केस से जुड़ी कैसे हुई है? Disha Ravi 21 साल की एक बीबीए स्टूडेंट है जो कि फ्राइडेज फॉर फ्यूचर इंडिया इसकी one of the founding members है, जिसने ग्रेटा थनबर्ग के इस Toolkit को आगे शेयर किया था, जिस वजह से इसे अरेस्ट कर लिया गया। तो क्या ग्रेटा थनबर्ग और Disha Ravi ये दोनों सिर्फ ट्वीट से ही रिलेटेड है? नहीं, तो दिल्ली पुलिस के additional public relation officer Anil Mittal के स्टेटमेंट के हिसाब से Disha Ravi उस गूगल डॉक्स की एक एडिटर भी थी जिसके थ्रू ये Toolkit शेयर की जा रही थी। तो अब आप सोचिए और बताइए कि क्या सच में किसी Toolkit या किसी डॉक्यूमेंट को ट्वीट करना या शेयर करना जो प्रोटेस्ट को ऑर्गेनाइज करवाता है, ऐसे ही और भी कई टॉपिक्स की जानकारी पाते रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आया हो। Thank you.